Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं Avengers के 38th पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हम लास्ट वाले एपिसोड में देख चुके हैं, इजिप्टियन गॉड खोंशु को काबू कर लिया गया है और वो अभी कैद में है। moon knight ने भी फिनिक्स को समन कर लिया था, बट अभी फिनिक्स फोर्स निकल चुकी है अपने नए होस्ट को ढूंढने के लिए। बट moon knight को अभी भी लगता है कि mephisto का खतरा अभी खत्म नहीं हुआ। और ये सीन है काफी सदियों पहले का। बाकी कहानियों की तरह ये कहानी भी शुरू होती है एक चौराहे से। वहां पर एक आदमी ठंड में बैठा है जिसका खच्चर मर चुका है। वो हाथ जोड़े हुए कहता है, प्लीज हम यहाँ पे खत्म हो जाएंगे, हम यहाँ तक आए ताकि एक नई जिंदगी बिता सके, बट अब हम यहाँ पे फंस गए हैं और बहुत ज्यादा भूखे हैं। हम तो इस खच्चर को भी नहीं खा सकते, इसको इतनी जल्दी कीड़े पड़ गए। हम यहाँ पर बर्फ में मरने वाले हैं, ये सब ऐसे खत्म नहीं हो सकता। प्लीज कोई तो मेरी प्रार्थना सुनो, मैं अपनी फैमिली के लिए कुछ भी करूंगा, प्लीज कोई तो उनको बचा लो। तभी उसे आवाज आती है, जैसा तुम कहो। ये mephisto होता है जो कि सांप बना हुआ है। वो अपने साथ एक चाकू लेके आता है और कहता है, तुम्हें डील मिल गई है। उस आदमी ने जो डील की थी उसका उसे भी अंदाजा नहीं था कि उसकी कीमत उसे क्या चुकानी पड़ सकती है। उस आदमी का नाम था एम्ब्रोस। उस दिन उसने अच्छे से खाया और वो अपनी फैमिली के साथ अच्छे से टाइम बिताएगा, बट हाँ इस फैमिली के साथ नहीं। और हम देखते हैं कि वो अपनी ही फैमिली को काट खाता है। और ये सीन है अभी का न्यूयॉर्क सिटी में। टिचाला moon knight को कहते हैं, जैसे कि तुम्हें पता है अगर मेरे साथ मेरे टीममेट्स होते तो हमारी ये बातचीत जेल में होती। तो moon knight कहता है, अगर तुम्हें ऐसा करना था तो तुम्हें thor को लेके आना चाहिए था। तो टचाला कहता है, वो थोड़ा सा बिजी है तुम्हारे गॉड को किसी गुफा में फेंकने के लिए। तो moon knight कहता है, देखो अगर captain america मेरे से माफी सुनना चाहते हैं और वो फोन लेके बैठे हुए हैं तो I hope वो अच्छी चेयर पे बैठा होगा। मुझे बस इस बात का दुख है कि खोंशु हमेशा खोंशु की तरह ही रहेगा, बट मेरा आइडिया तो सही था और ये तुम भी जानते हो। तो black panther कहता है, तुमने हमें कमजोर किया और वो भी गलत टाइम पे, दुनिया में वैसे ही कितनी गलत शक्तियां बढ़ गई हैं। तो moon knight कहता है, नमोर, वैम्पायर्स, रशिया, वो तो छोटे मोटे पटाखे हैं, mephisto एक न्यूक्लियर बॉम्ब है, तुम उसे कैसे रोकोगे? तो वो कहता है, तुम्हें पता है ना वो डेड है, तुमने ही उसको खत्म किया है। तो वो कहता है, हम दोनों को पता है कि ये ज्यादा नहीं होगा। तो black panther कहता है, तुमने सही कहा, मेरे दिमाग में कुछ और है, क्या तुम एक अवेंजर बनना चाहोगे? मुझे पता है तुम भटक गए थे तभी तुमने एज ऑफ खोंशु को लाया, बट मैं तुम्हारे पैशन और कमिटमेंट की कदर करता हूँ, और जैसे तुमने अकेले मेरी टीम को हराया, तुम हमें ज्वाइन करो और जो तुमने डैमेज किया है उसकी भरपाई भी हो जाएगी। हम mephisto को एक साथ रोकेंगे। बट moon knight कहता है, नहीं, मैंने उसे रोकने का ट्राई किया था, उसके लिए मैंने अपना सब कुछ दाव पे लगा दिया, बट तुम बीच में आके खड़े हो गए, इसीलिए मैं वहीं जाने वाला हूँ जहाँ मुझे होना चाहिए। वर्ल्ड का वो कॉर्नर जिसको मैं जानता हूँ। तुम्हें Mephisto चाहिए ना, वो अभी तुम लोगों का है। मुझे उम्मीद है तुम लोग उसे रोक लोगे। और वो वहाँ से चला जाता है। और यहाँ हम पहुँच चुके हैं Avengers माउंटेन में। टोनी बहुत ही ज्यादा गुस्से में है, वो गालियां देता है। तो captain america कहते हैं गाली देने से कुछ नहीं होने वाला टोनी, बट वो कहता है मुझे इससे अच्छा लगता है। इंग्लिश में इतने वर्ड्स हैं गाली के, बट एक ऐसा वर्ड है जो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, और वो भी इसलिए जो मैं यहाँ पे देख रहा हूँ। तो captain marvel कहती हैं सही कहा टोनी, यहाँ पे मैं तुमसे सहमत हूँ, ये है क्या? तो कैप्टन कहते हैं मुझे भी इन सब का मतलब नहीं पता। तो टोनी कहता है पूरा वर्ल्ड, हर वर्ल्ड, ये सभी Mephisto अल्टरनेट रियलिटी के हैं और वो KHONSHU को खत्म करने के लिए यहाँ पे आए थे। इसका मतलब ये सब स्टार्ट हो चुका है। हम देख रहे हैं आर्मी ऑफ हेलस्पॉन इंसर्जेंट्स की एक पैन डिमेंशनल युद्ध जो हमें पता भी नहीं था कि छिड़ा हुआ है, जो कि हम पहले ही लूज करने वाले हैं। ये सब और भी भयानक होने वाला है। Mephisto ने हर रियलिटी में अपना कहर भरपाया हुआ है। वो स्टार्स पर भी कब्जा करना चाहते हैं, मैंने इसको देखा हुआ है। वो बस हम पे यहाँ पर अटैक नहीं करने वाले, उन्होंने हर टाइम लाइन में अटैक किया हुआ है। कभी कभी मुझे ऐसा लगता है वो कीड़ों के जैसे मेरी बॉडी में घुस गए हैं। captain marvel कहती हैं टोनी अभी तो मुझे तुम्हारी ज्यादा ही चिंता है। तो टोनी कहता है तुम्हें होनी भी चाहिए, मेरे हर उस वर्जन की जो अभी तक जिंदा है, तुम लोगों के भी और हम सभी के भी। तो captain america कहते हैं हम यहाँ पे टाइम ट्रेवल की बात कर रहे हैं और अल्टरनेट यूनिवर्स की और एक ऐसे devil की जो स्टोन एज में जाके अपनी चाल चलता है। तो टोनी कहता है नहीं, उससे भी पहले। तो कैप्टन कहते हैं Mephisto को चाहिए क्या? तो टोनी कहता है कैप्टन उसे क्या चाहिए होगा, वो स्वर्ग में भी हेल का राज करना चाहता है। और ये घर है उस आदमी एम्ब्रोस का जिसने काफी टाइम पहले Mephisto के साथ डील की थी। वो वहां से बच के चला गया, उसने नई बीवी ढूंढी और काफी बच्चे भी किए और वो काफी रिच होके मर गया, बट उसका कर्जा अभी भी पेंडिंग पड़ा था। उसकी बीवी दरवाजा खोलती है तो उसके सामने Mephisto होता है। वो कहती है ओ गॉड, तुम वही हो ना, उसने मुझे तुम्हारे बारे में बताया था कि तुम आओगे, या तुम उसकी मरी हुई बॉडी को भी ले जाने वाले हो। तो Mephisto कहता है नहीं, वो मेरे किसी काम की नहीं है, बट अभी भी उसका कुछ कर्जा बाकी है और उसको चुकाना होगा उसकी फैमिली को। अभी के लिए मुझे तुम्हारे हर एक बच्चे से उसकी एक फिंगर चाहिए। तो Mephisto वहां पे आता रहेगा और उनसे ये टोकन लेके जाता रहेगा। वो लेगा हर जनरेशन के पहले जन्मे हुए बच्चे से भी। उसकी ये भूख कभी नहीं मिटने वाली। उन्हें कभी भी किसी चीज की कमी महसूस नहीं हुई। इसके लिए उन्हें बस अपनी थोड़ी सी उंगलियां और बच्चे ही तो देने पड़े। कितनी अच्छी डील है ना। और यहाँ पे हम पहुंच चुके हैं Avengers माउंटेन में। iron fist कहता है मुझे नहीं लगता ये झूला किसी काम आने वाला है क्योंकि इसने तो उड़ना शुरू कर दिया है। तो doctor strange कहते हैं ये एक स्टार ब्रांड बेबी है, ये उड़ने के अलावा और भी बहुत कुछ कर सकती है। तो ghost rider कहता है क्या इसको पता होगा कि मैंने लास्ट स्टार ब्रांड के साथ क्या किया था, मतलब मैंने उसे मार ही दिया था ना। तो doctor strange कहते हैं स्टार ब्रांड काफी बार रीबॉर्न हो चुके हैं, काफी सालों पहले तीन तो मेरे दोस्त भी थे। तो iron fist कहता है, क्या ये बात तुमने केवमैन Avengers के बारे में करी है? तुम्हें पता है मैंने iron fist की सारी बुक पढ़ी है, बट उसमें ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि स्टोन एज में भी कोई कनलन का डिफेंडर था। हाँ, बट उसमें ये लिखा था कि स्पेस एक बड़ा सा पंछी धरती पर आया था, मतलब फिनिक्स के बारे में लिखा था, पर बहुत ही गलत। और यहाँ हम पहुंच चुके हैं thor और ब्लेड के पास। ब्लेड कहता है, मैं बर्ड्स के मामले में ज्यादा एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, पर मैंने उन काफी लोगों को मारा है जो बैट्स बन जाते हैं, और इसे देख के मुझे ऐसा लगता है ये यहाँ पे घोंसला बना के अंडे देने वाली है। एक बड़ा सा पंछी जो स्पेस से आया है और वो भी जलने वाला, वो यहाँ पर नेस्ट बनाए, ये कोई अच्छी बात तो नहीं होगी। डैम, मुझे ये स्पेस पसंद ही नहीं है। तो thor कहता है, ये Phoenix बर्ड जहां भी जाता है वो वर्ल्ड जल जाता है। तो ब्लेड कहता है, फिर तो तुम्हें मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन पता ही होगा कि हमने इसको अभी तक खत्म क्यों नहीं किया। बट thor उसे कोई भी जवाब नहीं देता। तो ब्लेड कहता है कि black panther hulk के साथ गया है वर्ल्ड के लीडर्स के साथ मीटिंग पे, जो पूरे इस आइलैंड को ही उड़ाना चाहते हैं ताकि वो इसको खत्म कर सके। ऐसा करने पर वो इसे गुस्सा जरूर दिला देंगे। और वो कहता है, मैं अपने हिसाब से बताऊं तो मैंने इतने लोगों को काटा है, तो उससे मुझे ये पता लगा है कि तुम्हें पता होना चाहिए कहाँ से काटना है। तुम कुछ बोलते क्यों नहीं? मुझे लगता है तुम्हारा कोई कनेक्शन है इस फिनिक्स फोर्स के साथ। तो thor कहता है, Phoenix यहाँ पे है क्योंकि उसे अपना नया होस्ट चाहिए, एक ऐसा वेसल चाहिए जिसमें वो समा जाए और हर तरफ तबाही मचा दे। और मुझे इतने सालों में ये पता लग गया है कि हम Phoenix पे भरोसा नहीं कर सकते और हमें इसे वो नहीं देना चाहिए जो ये चाहती है। तो अगर वो मौका आया तो ऑल फादर thor को पता है कि Phoenix का खून कैसे बहाना है, चाहे ऐसा करते हुए मैं मर क्यों ना जाऊं। और चांसेस है कि ऐसा होगा भी। और ये सीन है चार बिलियन साल पहले का, जैसे कि काफी स्टोरीज में हमने सुना होगा कि इस प्लेनेट पर एक सेलेस्टियल आया जो खत्म हो गया यहीं पर, और उसने नई बनी हुई धरती को इन्फेक्ट किया। उसने इसकी नेचुरल एवोल्यूशन को उल्टा किया, उसने इसको म्यूटेशन का गड्ढा बना दिया और उसने कितने ही रेडियो एक्टिव जीव भी बना दिए। वो कितना अच्छा मोमेंट था, देखने वाला मोमेंट था। उसे देखा Mephisto ने, उसने इसे देखा मक्खी के जैसे जिसने अपने बिलियंस में ही अंडे दिए थे। ये वर्ल्ड बना ही Mephisto के लिए था, बट उसे कुछ दिक्कत का सामना करना पड़ा क्योंकि धरती के शुरुआती दिनों में से ही कुछ ऐसी शक्तियां आ गई थी जो इसको बचाना चाहती थी। Mephisto ने ऐसा बहुत ही ट्राई किया कि ना हो, बट ये शक्तियां बढ़ती ही गईं। और हम देखते हैं यहाँ पे Mephisto एक कीड़ा बनके थैनोस को उकसा रहा है धरती के खिलाफ। थैनोस कहता है, अर्थ, इसका मुझे पता है, ये एक छोटा सा मिट्टी का ढेला है, मुझे वहां पे क्या इंटरेस्ट होगा। Mephisto कहता है, वहां तुम्हें वो मिलेगा जो तुम चाहते हो, वहां की खासियत है वहां की मौत। और यहाँ पर कौवा बन के Mephisto उकसा रहा है एपोक्लिप्स को। वो कहता है, वो झूठे गॉड तुम्हारा मजाक बनाते हैं, अगर तुम इस वर्ल्ड को अपने हिसाब से चलाना चाहते हो और बनाना चाहते हो तो सबसे पहले उनको खत्म करना होगा। तो वो भी कहता है हाँ। और Mephisto सांप बन के जाता है hulk के पास।
वो कहता है तुम उन पे भरोसा नहीं कर सकते, वो तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ेंगे। और ये hulk है अभी के टाइम का। और वो एक शार्क बन के जाता है डूम द लिविंग प्लेनेट के पास, और वो भी फ्यूचर में। वो कहता है याद रखना तुम कौन हो, अपना असली चेहरा मत भूलना। तो वो कहता है हाँ। और ये सीन है धरती पर मिलियन साल पहले का। वहां पर छोटा थैनोस आता है सभी Avengers से लड़ने के लिए। वो कहता है ये जगह अभी मेरी होने वाली है और तुम लोग मुझे थैनोस कह सकते हो। और ये सीन है कुछ सेंचुरीज पहले का। यहाँ पर thor और उसके साथी लड़ रहे हैं एपोक्लिप्स के साथ, जो उन्हें कहता है मेरे आगे झुको। और ये सीन है कुछ सालों पहले का। और यहाँ पर Avengers की टीम लड़ रही है hulk के साथ, और इसमें भी Mephisto का हाथ होता है। और ये सीन है फ्यूचर में काफी सालों बाद का। और यहाँ पे फिनिक्स लोगन का सामना होता है प्लेनेट डूम से, जिसमें एक लेडी thor भी दिखाई दे रही है। इस तरह Mephisto ने हर एक युग में तबाही मचाई, एक टाइम पे एक मॉन्स्टर का यूज किया और ऐसे और भी युद्ध आने वाले हैं। और जितना Avengers को पता है वो ज्यादा जीतते हैं और हारते कम हैं। और जब Mephisto का टाइम आ सकता था वो चला गया हेल में। बट यही तो हेल की बात है, हेल बहुत संयम रखता है। हेल की आग को पता है कि धीरे कैसे जलाना है, और कभी-कभी तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि तुम्हारा घर जल रहा है। यहाँ पे एक आदमी दरवाजे तक पहुंचता है तो अंदर से दरवाजा खुलता है। वो कहता है क्या तुम एम्ब्रोस के ग्रेट ग्रेट ग्रैंडसन हो? तो वो कहता है हाँ, बट तुम कौन हो? तो वो कहता है मैं हूँ हॉवर्ड स्टार्क। तो वो कहता है वो तो मर चुका है। तो उसे जवाब मिलता है हाँ, बट हम सभी के डेब्ट्स होते हैं, इसीलिए मैं यहाँ पे हूँ। वो एक भेड़ियों को देखता है जो कि Mephisto है। वो अपने बच्चों को कहता है अंदर चले जाओ, बट वो अंदर घुस जाता है और सभी को खा जाता है। तो हॉवर्ड कहता है कंग्रेचुलेशंस, तुम्हारा डेप्ट अभी पे हो गया है। वो कहता है फिर से जन्म लेने के लिए ये काफी होगा। तो Mephisto उसको कहता है हाँ अभी के लिए ये काफी है, चलो स्टार्क हमें और भी काम है। तो वो कहता है ठीक है, Mephisto की जय हो। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।